ये सुनने में आया है कि अभी तक जो है अभ्यर्थियों की जान जा चुकी है। तो जब आप यहाँ पर दौड़ने आ रहे थे तो आपके घर परिवार वाले तो बड़ा चिंता में होंगे।
पूरा चिंता में।
क्या बोल रहे थे?
दौड़ निकले ना निकले अपना जान को ख्याल रखना बेटा। अगर जान रहेगा तो कहीं से कमा खा लेगा।
कि ये कोई स्टेशन का सीन नहीं है, ये कोई दिल्ली बम्बे का स्टेशन नहीं है, ये राजधानी रांची का एक क्षेत्र है और रोड पर लोग पेपर बिछा के, बेडशीट बिछा के, पतई बिछा के सो रहे हैं। किस लिए सो रहे हैं? देख लीजिए कि क्या हो रहा है। ये जो उत्पाद सिपाही के अभ्यर्थी हैं, ये देख लीजिए कि एक अस्पताल में भर्ती है और किस प्रकार से ये जो है कर रहे हैं। ये कहाँ के हैं? तो रात भर जो है बैठ के गुजारिएगा, नींद पूरी नहीं होगी तो कैसे दौड़ निकालिएगा?
सत्ता चेंज एग्जाम रद्द।
मतलब झारखंड में सत्ता चेंज होता है, एग्जाम रद्द होता है।
एग्जाम।
कौन आपकी बेटी यहाँ पर दौड़ने आई है?
नहीं बेटा दौड़ने के लिए हाँ, बेटा
बेटा दौड़ने आया है, तो रात ऐसी गुजारिएगा?
क्या करेगा?
अच्छा, पानी उनी के लिए व्यवस्था है?
नहीं है।
है?
बैठ को दिन दिन काट रहा है।
बैठ के दिन।
अभी यदि पानी पड़ना पड़ जाए तो फिर मैं मुख्यमंत्री से कहूँगा कि मैं कहाँ रहूँगा हम लोग बाल बच्चा को लेके।
जी इधर देखिए, ये गिट्टी देखिए जरा, आप देख लीजिए कितना मोटा मोटा गिट्टी है और इस गिट्टी पर जो आप देख सकते हैं कि ये जो है प्लास्टिक बिछाया हुआ है और इस प्लास्टिक पे जो है एक अभ्यर्थी सो रहा है इस उम्मीद में कि सुबह मैं जल्दी लाइन लगूंगा, उसके बाद दौड़ निकालूंगा और नौकरी पाऊंगा। क्या इन गरीबों के बारे में, इन बेबस लाचार किसान के बच्चों के बारे में, मध्यम वर्ग निम्न वर्ग के बच्चों के बारे में कौन सोचेगा आखिर? राहों में कांटे थे फिर भी वो चलना सीख गया, वो गरीब का बच्चा था, हर दर्द में जीना सीख गया। तो जैसा कि आपको पता है कि पूरे राज्य में 22 अगस्त से जो है उत्पाद सिपाही का दौड़ जारी है। उत्पाद सिपाही के दौड़ से रिलेटेड जो खबरें आ रही है उस खबर को सुन के मन जो है विचलित हो रहा है, मन जो है भयावह हो रहा है। ऐसी खबरें हैं कि दौड़ के दौरान ग्यारह लोगों की मृत्यु हो चुकी है, कई लोग जो है घायल हो चुके हैं, कई लोग पागल हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा समस्या हो रही है। अभी हम लोग राजधानी रांची के रिंग रोड के आसपास का ये जो जगुआर का जो ये कैंप है उसके बाहर देख लीजिए कि जो अभ्यर्थी हैं किस प्रकार से यहाँ पर आ, सो रहे हैं। ज़मीन में जो है देख लीजिए कि अपना कोई बेडशीट बिछाया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren जी से कहना चाहेंगे कि सर देख लीजिए कि गरीब का बच्चा, किसान का बच्चा और मध्यम वर्ग का बच्चा, निम्न वर्ग का बच्चा देख लीजिए यहाँ पर नौकरी की आस में, नौकरी की तलाश में जो है सुबह जो है ये लोग जो है तीन बजे से या चार बजे से दौड़ दौड़ने के लिए लाइन में लगेंगे। उसके बाद साठ मिनट में जो है दस किलोमीटर जो है दौड़ेंगे, तब जाके अगली प्रक्रिया इनकी होगी। लेकिन अभी का जो ये तस्वीर है आप देख सकते हैं कि मुझे लगता है कि हजारों की संख्या में जहां तक आप नजरें जाएंगी लोग जो है सोए हुए हैं। स्टेशन पर भी इस प्रकार का मारामारी नहीं होता है, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। इधर देखिए, ये गिट्टी देखिए जरा, आप देख लीजिए कितना मोटा मोटा गिट्टी है और इस गिट्टी पर जो है आप देख सकते हैं कि ये जो है प्लास्टिक बिछाया हुआ है और इस प्लास्टिक पे जो है एक अभ्यर्थी सो रहा है इस उम्मीद में कि सुबह मैं जल्दी लाइन लगूंगा, उसके बाद दौड़ निकालूंगा और नौकरी पाऊंगा। नौकरी पाने के लिए किस प्रकार से पापड़ बेलना पड़ता है, आप इस तस्वीर को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं। राहों में कांटे थे फिर भी वो चलना सीख गया, वो गरीब का बच्चा था, हर दर्द में जीना सीख गया। Hemant Soren जी, इस गरीब के बच्चे को देखिए, इन गरीबों को देखिए कि कैसे उत्पाद सिपाही के अभ्यर्थी जमीन में भूइया में सो रहे हैं। झारखंड के नेता बड़े बड़े कमरों में बड़ा बड़ा एसी में सो रहे होंगे एकदम चैन और सुकून के साथ, लेकिन जो हमारे राज्य के अभ्यर्थी हैं, उत्पाद सिपाही के जो अभ्यर्थी हैं, वो कहाँ सो रहे हैं, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। आइए कुछ अभ्यर्थियों से हम लोग बातचीत करके जानने का प्रयास करते हैं कि कहाँ कहाँ से लोग आए हैं। दादा जोहार,
हाँ, झारखंड कोडरमा डिस्ट्रिक्ट से आए हैं।
कोडरमा से आए हैं।
हाँ।
ये बताइए कि रात भर ऐसी सोइएगा भुइया में?
हाँ।
क्या नाम है आपका?
पंकज कुमार सिंह, धनबाद से।
कहाँ से आए पंकज जी? धनबाद से आए हैं।
हाँ।
तो रात भर ऐसी जमीन में सोइएगा?
हाँ, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है।
है? कोई दिक्कत नहीं है?
दिक्कत बहुत है हम लोग का।
दिक्कत है ना?
पानी की भी व्यवस्था करना चाहिए यहाँ पर।
पानी का व्यवस्था नहीं है?
कोई कोऑपरेट नहीं है।
कहीं पानी की व्यवस्था नहीं है।
वही कर है। सरकार इतना बड़ा नियुक्ति करवा रही है, बहाली करवा रही है उत्पाद सिपाही का, आराम आराम से सरकार बहाली करवा रही है उत्पाद सिपाही का, तो सरकार की तरफ से एम्बुलेंस का व्यवस्था, ऑक्सीजन का व्यवस्था, पानी का व्यवस्था तो होना ही चाहिए, होना चाहिए ना।
हाँ, एकदम होना चाहिए।
क्या क्या दिक्कत हो रहा है आप लोग को यहाँ पे?
यह मुख्य रूप से सबसे ज़रूरत बात है कि यहाँ पानी की व्यवस्था नहीं है। टेम्पररी पानी की व्यवस्था करना चाहिए।
ना पानी का व्यवस्था है, ना रहने का बाथरूम।
बाथरूम कुछ भी चीज़ व्यवस्था नहीं है यहाँ पर।
अगर बारिश भी आती है तो कोई मतलब टेंट उंट का व्यवस्था किया जाता है बाकी रैलियों में।
बारिश आएगा तो कैसे रहिएगा?
भीगते हुए रहेगा अभ्यर्थी।
कहाँ से आए हैं आप?
मैं तारनारी बोकारो से आया हूँ।
आपके घर से कोई दौड़ने आया है?
हाँ सर, मेरा लड़का आया है।
लड़का आया है। बताइए कि ये जो सरकार का व्यवस्था है, आप लोग का, आप लोग आपके बच्चे जो हैं ऐसे जमीन में भूइया में प्लास्टिक बिछा के सो रहे हैं, क्या कहना चाहिएगा सर?
सो एक एक प्लास्टिक पचास रुपया लिया गया है, जो दस रुपया का चीज़ है,
अच्छा, पर यहाँ प्लास्टिक भी पचास रुपए का लिए।
पचास रुपये में बिक रहा है।
अच्छा, यहाँ पर जो है विभाग के तरफ से पानी का इंतजाम, एम्बुलेंस का इंतजाम कुछ?
कुछ भी कुछ भी पानी की व्यवस्था नहीं।
हाँ,
ये सरकार की नीति जो है, ये राजनीति में छिपा हुआ है, ये कहा नहीं जा सकता है।
हम्म, अच्छा है ना।
हाँ,
अच्छा, आपका ये आपके बेटे हैं, काफ़ी उम्मीद से जो है आप आए हैं कि मेरा बेटा जो है नौकरी पालेगा तो मेरा जो है गरीबी दूर हो जाएगा, है ना?
दूर हो जाएगा। हम लोग दो रोटी के लिए आए हुए हैं कि हम लोग को सुख शांति चैन मिले।
हाँ,
जो हम लोग दुख प्रकट करते हैं इसमें कि कम से कम छावनी की व्यवस्था होनी चाहिए। अभी यदि पानी पड़ना पड़ जा रहा है तो फिर मैं मुख्यमंत्री से कहूँगा कि मैं कहाँ रहूँगा हम लोग बाल बच्चा के लेके।
जी, सबसे बड़ा सवाल ये है माननीय मुख्यमंत्री Hemant Soren जी की अगर अभी बारिश आ जाए, बरसात का मौसम है, कचाकच बारिश होने लग जाए, तो फिर ये जो अभ्यर्थी हैं जो ये खुले आसमान को जो है अपना छत समझ के सो रहे हैं, वो कैसे अपना रात बिताएंगे? क्या इसके बारे में आपने सोचा है? क्या इन गरीबों के बारे में, इन बेबस लाचार किसान के बच्चों के बारे में, मध्यम वर्ग निम्न वर्ग के बच्चों के बारे में कौन सोचेगा आखिर? प्रकार का जो दौड़ होता है, जैसे उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, बिहार, वहां पर जो है इसकी इसका जो प्रोसेस है अलग है, लेकिन झारखंड राज्य की बात करें तो यहाँ का प्रोसेस एकदम अलग ही लेवल का है। आप देख सकते हैं कि जहाँ तक आपकी नजरें जाएंगी वहाँ तक जो है ऐसे किसान के बच्चे, मध्यम वर्ग के बच्चे, निम्न वर्ग के बच्चे, सभी लोग जो यहाँ पर सोए हुए हैं। और बरसात के मौसम में आपको पता है कि रांची का मौसम कैसा होता है, कभी भी बारिश होने लगती है। दादा ये बताइए कि जब बारिश होती है तो कैसे आप लोग रात गुजारते हैं?
बस जनी तनी घुस जाते हैं, क्या कर, बहुत दिक्कत है।
घुस जाते हैं।
हाँ बस ये पंडाल वगैरह में कैसे रहेंगे, बारिश में भीगेंगे।
पंडाल वगैरह कुछ सरकार नहीं बनाई है, कोई इंतजाम नहीं किया गया है।
कुछ कुछ भी नहीं बनाई है, कोई इंतज़ाम नहीं है। बहुत दिक्कत है अभी, बहुत।
दिक्कत है ना,
यही तो ऐसी बस रहना पड़ेगा, नहीं तो ऐसी रात भर रहेंगे कहीं बैठेंगे।
बैठ के गुजारिएगा रात।
हाँ बैठ के गुजारेंगे।
तो ये बताइए, रात भर जो है बैठ के गुजारिएगा, नींद पूरी नहीं होगी तो कैसे दौड़ निकालिएगा आप?
बस लगल है।
देखिए दौड़ जो जिसका मान लीजिए कि एक सेकंड के लिए, दस सेकंड के लिए, बीस सेकंड के लिए, एक मिनट के लिए दौड़ में अगर वो पीछे रह जाते होंगे तो ये भी कारण है क्योंकि इनको एनर्जी तो मिल नहीं रहा है। रात भर जो है ऐसी बिता रहे हैं खुले आसमान के नीचे। सुबह दौड़ के लिए कम से कम इनको पूरी नींद चाहिए, अच्छा से डाइट चाहिए, तभी तो जाके कुछ होगा। क्योंकि दस किलोमीटर दौड़ना कोई आम बात नहीं है। मैं तो कहता हूं विधायक मंत्री जी को कि बस एक किलोमीटर दौड़ के दिखाइए आप। कहाँ से आए हैं आप?
हम लोग आए बरी से, बरी हजारीबाग।
बरही हजारीबाग, तो बड़ा दूर से आए हैं।
हाँ तो आए किए हैं।
क्या उम्मीद में आए हैं आप?
दौड़ निकालने के लिए आए, क्या करेंगे अब?
दौड़ निकल। तो ये बताइए कि हजारीबाग के पद्मा सेंटर में इतने अभ्यर्थियों की मौत हो गई है, पता है आपको?
हाँ पता है, बिल्कुल पता है।
एक तो मेरे गांव का था जी, मनी छपरा का।
आपके गांव का है? आपके तो आप आए हैं तो आपके दिल में थोड़ा सा डर लग रहा है।
डर तो लगबे करेगा, इतना दूर से आए हैं, कुछ हो जाएगा तो क्या कौन रिस्क लेगा।
खाना वाना खाए हैं?
खाना वाना जो घर से लाए थे वही खाए हैं।
खाना वाना जो घर से लेके आए थे वही खाए हैं, है ना?
जी और रात गुजार रहे हैं जाग कर, और क्या करें।
आप रात को जो है जा जाकर गुजरे। हमको लगता है कि जगह भी नहीं है यहाँ पर फर्श नीचे भी सोने के लिए।
जी।
जगह नहीं है सर।
अच्छा ये बताइए, थोड़ा सा डिटेल में बताइए कि कितना बजे से आप लोग लाइन लगिएगा?
वही लगभग दो अढ़ाई बजे।
दो अढ़ाई बजे भोर से।
हाँ।
तो फिर आप लोग को दौड़ाया कब जाएगा?
वही लगभग पाँच बजे शायद, मतलब हाँ पाँच बजे से पाँच बजे आठ बजे, लेकिन सुनाई दे रहा कि ये चार बजे चालू करेगा।
पाँच बजे सुबह।
जिसे मरने का सिचुएशन जिस तरह से उस तरह से लग रहा है कि चार बजे दौड़ना चालू करेगा, सुन रहे हैं।
मतलब जैस जिस प्रकार से खबरें आ रही है और लोग ये मतलब लगातार ये ट्विटर पे अलग अलग सोशल मीडिया पे चलने लगा है तो लोग एक्शन में आ गए हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि मरने का लोग इंतजार करता है, मरने से पहले ये सब क्यों नहीं होता है?
नहीं, रद्द भी हो सकता है।
अच्छा, रद्द भी हो सकता है।
हाँ, रद्द भी हो जाएगा, क्या है उसका क्या गारंटी?
अच्छा, Hemant Soren के कार्यकाल से आप लोग खुश हैं?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं खुश है, बिल्कुल नहीं।
है? Hemant Soren का कामकाज कैसा लगता है?
बहुत खराब लग रहा है, बहुत खराब है। इसमें कोई वो सब देखिए रहा कैसा लग रहा है काम काज तो पूरा एकदम।
कैसा लगता है Hemant Soren? क्या कह रहे हैं दादा, क्या कह रहे हैं?
सत्ता चेंज, सत्ता चेंज एग्जाम रद्द, सत्ता चेंज एग्जाम रद्द,
अब देखे जाएगा।
मतलब झारखंड में सत्ता चेंज होता है, एग्जाम रद्द होता है।
एग्जाम एकदम।
बोलेगा अगला आदमी करवाया है, हम काहे कराएंगे आगे, फिर से फॉर्म भरो, फिर से फॉर्म भरो, अगला फिर से तैयारी करो, यही कराया जाता है।
मतलब यहाँ के जो गरीब के बच्चे हैं, जो अभ्यर्थी हैं, जो निम्न निम्न वर्ग और मध्यम वर्ग के लोग हैं, उनके इमोशन और भाव को कोई नहीं समझता है, कोई कदर नहीं है।
कोई कदर नहीं है, कोई कदर नहीं है। यहाँ बस नेता का बेटा, विधायक, वही जो जिसका पास
हम्म। मतलब यहाँ नेता का बेटा नेता बन जाएगा, जो है बड़े बड़े जो आला अधिकारी
ये भी है ना, इतना सीट बिक चुका है, ये भी आप जान लीजिए, ये भी सीट बिक चुका है।
बिक चुका है।
हम लोग फालतू के लिए आए हैं, फॉर्मेलिटी पूरा करने के लिए।
अच्छा, फॉर्मेलिटी पूरा, मतलब दिल नहीं मानता है, है ना?
हाँ, क्या कीजिएगा, हाँ, फॉर्मेलिटी पूरा, ये सीट भी बिक, बिक चुका है एकदम।
दिल है कि मानता नहीं। हाँ, अच्छा, टोटल कितना? 500 कितना सीट है टोटल?
पाँच सौ अड़तालीस।
अड़तालीस सीट है
मतलब साढ़े पाँच सौ।
हाँ जी,
तो साढ़े पाँच सौ सीट है और अभ्यर्थी पाँच लाख है, सात लाख प्लस है।
सात लाख से वो प्लस है, प्लस है।
तो ये बताइए कि जब सात लाख प्लस है तो एक सेंटर में कितना लोग दौड़ रहे हैं अभी?
लगभग, साढ़े सात हजार, सात हजार इस तरह से है।
छः हजार डेली, छः हजार डेली।
एक बार में एक ट्रैक पे कितना लोग दौड़ते हैं?
अढ़ाई सौ, अढ़ाई सौ
नहीं, वो तो पता नहीं, बैच बनने के बाद
उसका कोई लिमिट नहीं होता है।
लिमिट नहीं है उसका, उसका लिमिट नहीं है।
छः हजार डेली दौड़ रहा है। छः हजार पहला दिन दो हजार था बाईस तारीख को, उसके बाद छः हजार डेली।
छः हजार। सबसे बड़ा सवाल यह है कि लगातार ट्विटर पे ये मांग उठ गई है, Hemant Soren से लोग अपील कर रहे हैं, ये जो उत्पाद सिपाही का जो दौड़ हो रहा है, ये जो शारीरिक एग्जाम हो रहा है, उसमें फेरबदल किया जाए, इस पे विचार किया जाए, क्योंकि इसमें जो है लगातार जो खबरें आ रही है कि जो ग्यारह बारह अभ्यर्थियों की जो जान जा चुकी है और कुछ लोग जो है बेहोश हो चुके हैं। एक दो एक दो मैंने वीडियो देखा जिसमें लोग पागल हो चुके हैं, पागल हो चुके हैं। आप सोचिए कि वो शख्स, वो युवा, वो अभ्यर्थी चार साल, पाँच साल, तीन साल, दो साल, एक साल, छः महीना से लगातार तैयारी कर रहा है, सुबह भोर में उठ के जाता होगा, दौड़ लगाता होगा, और आज जब उसके साथ कुछ होता होगा तो सोचिए कि क्या होता। बोल क्या, हाँ ये देखिए, आप देख सकते हैं, देख लीजिए कि क्या हो रहा है। ये एक साई, ये जो उत्पाद सिपाही के अभ्यर्थी है, ये देख लीजिए कि एक अस्पताल में भर्ती है और किस प्रकार से ये जो है कर रहे हैं। ये कहाँ के हैं? पलामू के हैं, पलामू के। चलिए, आप लोग तो पुरुष हैं, युवा हैं, जो यहाँ पर जो महिलाएं भी साथ में हैं, तो ऐसे सब सोई हुई हैं।
हाँ है, बस सब ऐसी हैं।
उधर
इंतज़ार कर रही हैं अपना।
अच्छा, आगे महिलाएं भी मिल जाएंगी।
हाँ हाँ।
आप अंदाज़ा लगाइए कि क्या स्थिति है झारखंड की। नौकरी के आस में, नौकरी के इंतज़ार में लोग किस प्रकार से जग जग कर रातें बिताते हैं। आप कहानियों में सुनते होंगे, लेकिन हम आपको लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं कि नहीं कोई ये सांसद महोदय के बेटे हैं, नहीं ये कोई विधायक महोदय के बेटे हैं, नहीं ये आईएएस और आईपीएस के बेटे हैं। किसके बेटे हैं? झारखंड के किसान के बेटे हैं, गरीब मजदूर के बेटे हैं। और ये लोग उम्मीद में आए हैं कि आज दौड़ निकल जाएगा, उसके बाद रिटर्न निकाल लेंगे। तो जो हम गरीबी बेबसी लाचारी में जीवन जी रहे हैं, आज माड़ भात खाते हैं तो कल के लिए सोचना पड़ता है, नौकरी पाने के बाद उससे हमको छुटकारा मिलेगा। लेकिन बताइए कि किस प्रकार से नीति नियमावली बनाने वाले लोग हैं झारखंड में, दुनिया से अलग बनाते हैं। जेटेट का सिलेबस बना, उस पर भी बवाल। उत्पाद सिपाही का रनिंग हो रहा है, इस पर भी बवाल। मतलब जो भी होता है हर चीज पे बवाल।
सो भी दौड़ निकालने के बाद भी जब तक ले प्राथमिकता घूस नहीं लेगा तब तक कुछ भी होने वाला नहीं है।
पहली बात तो
सभी लोगों को कम से कम पच पच लाख रुपया हाथ में रखना पड़ेगा, तभी गरीबी दूर होगी। सो जगह जमीन बेच करके अपना विचार देगा लोग।
ये एक अभ्यर्थी के पिता हैं और इनकी बातों से सुन सकते हैं कि किस उम्मीद से, किस आशा से यहाँ पर अपने बेटे को लेकर आए हैं।
कुछ भी नहीं होने वाला है। अब इसकी सरकार गिर जाएगी और पुनः कोई पुनर्गठन कोई नया लेकर के अच्छा भी आएगा और उस पर हम लोग फिर भरोसा करेंगे।
जो उत्पाद सिपाही की दौड़ है झारखंड में, पुरुषों के लिए जो है साठ मिनट में दस किलोमीटर दौड़ लगाना पड़ता है ना जी, और जो महिला है उनको चालीस मिनट में पाँच किलोमीटर दौड़ लगाना पड़ता है। लेकिन जो अलग राज्य है, जो पड़ोसी राज्य है, पड़ोसी राज्यों और सेना में नियुक्ति के नियम क्या है, जरा मैं आप तमाम दर्शकों को बता दूं। बिहार सिपाही बहाली में पुरुष के लिए छः मिनट में 1.6 किलोमीटर का दौड़ है, महिला के लिए पाँच मिनट में एक किलोमीटर का दौड़ है। उत्तर प्रदेश कांस्टेबल भर्ती के लिए पुरुष 25 मिनट में जो है 4.8 किलोमीटर की दौड़ लगाते हैं और महिला 14 मिनट में जो है 2.4 किलोमीटर की दौड़ लगाते हैं। अभी ये सुनने में आया है कि अभी तक जो है अभ्यर्थियों की जान जा चुकी है। तो जब आप यहाँ पर दौड़ने आ रहे थे तो आपके घर परिवार वाले तो बड़ा चिंता में होंगे, क्या बोल रहे थे?
पूरा चिंता में। दौड़ निकले ना निकले अपना जान को ख्याल रखना बेटा, अगर जान रहेगा तो कहीं से कमा खा लेगा।
आप सोचिए कितना जो है ये जो इमोशनल बात बोल रहे हैं आप, इनके माता पिता यही बोल के भेजे होंगे कि दौड़ निकले चाहे मत निकले, लेकिन कम से कम जान का ख्याल रखना, लेबर कूली करके खा लेंगे, मजदूरी करके खा लेंगे।
जी जी सर।
कहाँ से आए हैं आप?
हम हेरहंज से आए हैं, बालूमाथ।
हेरहंज बालूमाथ से, लातेहार जिला में, 120 किलोमीटर दूर।
हाँ, एक सौ एक सौ बीस किलोमीटर दूर।
कितना दिन से तैयारी कर रहे थे?
तैयारी लमसम दो साल से कर रहे हैं।
दो साल से कर रहे थे।
यस सर।
कैसे रात गुजारिएगा अभी,
रात जिस गुजरेगा बारिश में, ठंड में, किसी तरह से गुजरेगा ही।
है ना, बारिश में ठंड में गुजरेगा ना। आइए चलिए आगे चलते हैं। चलिए आप लोग देख आगे चलते हैं, जिधर महिलाएं हैं उस साइड हम लोग चलते हैं और दिखाने का प्रयास करते हैं।
देख सकते हैं कि ये कोई स्टेशन का सीन नहीं है, ये कोई दिल्ली बम्बे का स्टेशन नहीं है, ये राजधानी रांची का एक क्षेत्र है और रोड पर लोग पेपर बिछा के, बेडशीट बिछा के, पतई बिछा के सो रहे हैं। किस लिए सो रहे हैं? एक उम्मीद में, आशा में कि आज हम जो है मुश्किल से अपना वक्त रात काट लेंगे, बैठ के जो है अपना रात गुजार लेंगे, तो कल जो है दौड़ जो होने वाला उस दौड़ में जो है मैं पास हो जाऊंगा, उसके बाद जो है रिटर्न एग्जाम में पास हो जाऊंगा, मेडिकल में पास हो जाऊंगा। तो जो मेरे घर में गरीबी है, पीढ़ी दर पीढ़ी जो मैं गरीबी से जूझ रहा हूं उसको मैं दूर कर सकता हूं। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से लोग इस ठंड में कि एकदम सिकुड़ के सोए हुए हैं। तो आप देख सकते हैं ये सीधी तस्वीर, झारखंड सरकार को इस तस्वीर को देखना चाहिए और इस पर जो है गौर फरमाना चाहिए कि इस पर जो है इनके लिए कम से कम यहाँ पर पानी की व्यवस्था करना चाहिए, बाथरूम की व्यवस्था करना चाहिए, कम से कम जो एक टेंट लगा दिया जाना चाहिए था। जिस प्रकार से नेताजी अपना रैली करवाते हैं, नेताजी रैली में जो है अपने कार्यकर्ताओं के लिए, अपने समर्थकों के लिए टेंट लगवाते हैं, कम से कम टेंट लग जाता तो ये लोग अपना रात सही से गुजार सकते थे। कोई टेंट टूंट नहीं लगा है यहाँ पे, पानी उनी का सुविधा,
कोई सुविधा नहीं है। कुछ नहीं है देख नहीं रहे मैं रोड में पड़ल है सब।
बाथरूम उथरूम का सुविधा,
कुछ भी सुविधा नहीं है।
पानी खुद का लेके आए हैं, पैसा लगा के लेकर आए।
हाँ पैसा लगा के आए हैं।
आप देख सकते हैं कि लोग सो रहे हैं यहाँ पर। तो अभी का जो पचास वाला अस्सी ले रहा है, पचास वाला अस्सी ले रहा है।
हाँ हाँ।
तो आप देख सकते हैं सीधी तस्वीर की क्या है यहाँ पर। ये जो है आ, काकी है, काकी कहाँ से आई है आप?
अब भागलपुर से आए हैं।
भागलपुर बिहार से।
हाँ।
तो कौन आपकी बेटी यहाँ पर दौड़ने आई है?
नहीं बेटा धरने के लिए आए।
बेटा दौड़ने आया है।
हाँ बेटा
तो रात ऐसी गुजारिएगा?
क्या करेगा?
अच्छा, पानी उनी के लिए व्यवस्था है?
कुछ नहीं है।
हैं?
बैठ को दिन दिन काट रहा है।
बैठ के दिन कट रहा है। देख सकते हैं ये सीधी तस्वीर क्या है।